नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और सानंद होंगे। और आज सबसे पहले एक ऐसे स्टॉक की बात करूंगा जिसमें बहुत ही जबरदस्त रिजल्ट पोस्ट हुआ है और अभी अभी Q3 का रिजल्ट आया है, बड़ा ही शानदार। नाम आपके सामने है Madhya Bharat agro products limited MBAPL, जो कि इंडिया बेस्ड फर्टिलाइजर मैन्युफैक्चरर है। मार्केट कैप 426 करोड़, स्मॉल कैप कंपनी है। करंट प्राइस एक सौ चौरानवे रुपया, 194 का। 52 वीक हाई 227 और twenty, uh, 52 वीक लो 67 रुपीस का है। और बुक वैल्यू देखिए 75.7 है। आरओसी 16.6% मार्वेलस है। आरओई भी 14.5% मार्वेलस है। स्टॉक पी 9.91 है, जबकि इंडस्ट्री पी 10.2 है। तो इंडस्ट्री पी से कहीं कम पर आपको इस समय मिल रहा है, जबकि इसके फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे हैं। आर ओ सी, आर ओ ई आपने देख ही लिया। बुक वैल्यू से, आ, बहुत ज़्यादा पे ट्रेड नहीं कर रहा है, 2.57 टाइम्स ट्रेड कर रहा है। Free cash flow minus twenty six crore है, जबकि डेट इस पर 75 करोड़ का है। यहाँ मैं आपको सीधा-सीधा इसके रिजल्ट पर लिए चलूंगा। पिछले 12 क्वार्टर्स का रिजल्ट यहाँ पर सामने है। देखिए ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखें तो दिसंबर 2020 में 32 करोड़ का सेल्स था, 32 करोड़ का, जो कि दिसंबर 2021 में 192 करोड़ का सेल्स हो गया है। अनबिलीवेबल, यहाँ से लगभग 600% का जंप मुझे दिखाई देता है करीब करीब। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखिए, आ, 27% था, जो कि इस समय डाउन होकर 20% आ गया है। नेट प्रॉफिट, आ, 4 करोड़ का था, जो बढ़कर 23 करोड़ हो गया है, 23 करोड़। यहाँ लगभग 600% का जंप नेट प्रॉफिट में भी आप देखेंगे। और ईपीएस देखिए 1.65 था, जो बढ़कर 10.45 हो गया है। ये भी करीब करीब 600% का जंप यहाँ आपको देखने को मिल रहा है। ये ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बताया मैंने। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो 86 करोड़ का सेल्स था, जो कि बढ़कर 192 करोड़ हो गया है। यहाँ करीब करीब 120% का माइंड ब्लोइंग जंप आया है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी 120% का, ईयर ऑन ईयर तो 600% का था। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखिए 22% से स्लाइटली घटा है, 20% हो गया है। नेट प्रॉफिट यहाँ पर 9 करोड़ से जंप करके 23 करोड़ हो गया है और यहाँ करीब करीब 250% का जंप हुआ है अपने ओरिजिनल वैल्यू से। तो इतने जबरदस्त रिजल्ट के बाद इसमें एक कमी मैं आपको बताऊंगा कि इसके मार्जिन्स में कमी आई है और मार्जिन्स यूजुअली 24 से लेकर 27 के बीच वेरी करता रहा है, लेकिन अभी पिछले 4 क्वार्टर से ये है 14, 24, 22% और फिर 20%। तो मार्जिन्स थोड़े कम आ रहे हैं, लेकिन आप ये देखिए कि सेल्स में कितना भयंकर ग्रोथ हुआ है और इसकी वजह से ईपीएस में भी कितना भयंकर ग्रोथ हुआ है। इस स्टॉक पर आपकी नज़र बनी रहनी चाहिए। मैं सीधा आपको लेकर आया हूं चार्ट पर, लाइव चार्ट आपके सामने है। देखिए यहाँ पर करीब करीब 227 का पीक बनाया था इसने सितंबर 2021 में और करीब पाँच छः महीने बाद आज आपको लगभग 193 के प्राइस पर मिल रहा है। अगर आप वन मंथ टू थ्री मंथ का टारगेट मुझसे पूछते हैं तो इस रिज़ल्ट के मद्देनज़र इसका जो टारगेट बनता है इसको 220 को टच करता हुआ देखता हूँ और यहाँ पर करीब करीब जो गेन परसेंटेज है वो 15 परसेंट के आसपास है। तो इस स्टॉक पर डेफिनेटली अपनी नज़र बनाए रखें। मैं यहाँ एक चीज़ आपको और भी दिखाना चाहता हूँ, इसका पीई रेशियो का चार्ट देखिए। अभी कुछ दिन पहले तक इसका पी रेशियो जो था, ये नवंबर के बाद का पी रेशियो दिखा रहा हूँ। नवंबर में इसका पी करीब 19 के आसपास था। अभी हाल में भी बिल्कुल अभी चार पाँच रोज पहले भी अगर इसका पी देखें तो करीब करीब 18 17 के आसपास था। और अभी अचानक से जो रिज़ल्ट आया है तो ईपीएस में इतना ज़बरदस्त इंक्रीज़ हुआ है कि इसका पी अपने एक साल के पिछले तीन साल के एवरेज पी के मुकाबले भी गिर गया है। देखिए यहाँ पर एवरेज पी करीब करीब एलेवन के आसपास है, ये एलेवन के आसपास है, अभी गिरकर ये नाइन के आसपास आ गया है। तो यहाँ से मानकर चलिए कि आ, करीब करीब इसमें जो मैं जंप देखता हूँ यहाँ से मिनिमम 220 का, का लेवल तो है डेफिनेटली टच करेगा। अब मेरे ख्याल से ये बड़ा ही कंजर्वेटिव टारगेट है। आ, मेरे ख्याल से इसमें कहीं और बड़ी बढ़त हो सकती है। और इसके डिलीवरी परसेंटेज भी मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर बड़े बड़े डिलीवरी परसेंटेज हैं। 25 जनवरी को 65 परसेंट, इतने बड़े वॉल्यूम में 60 परसेंट, फिर इतना बड़ा वॉल्यूम 61, फिर इतना बड़ा वॉल्यूम 53 परसेंट, फिर देखिए 66, 61, 72, 57। तो इस तरह का ज़बरदस्त डिलीवरी इस स्टॉक में चल रहा है और मेरा पूरा विश्वास है ये डेफिनेटली आपको एक बड़ा गेन देने में समर्थ है। ये मेरा ओपिनियन है, मेरा ओपिनियन गलत भी हो सकता है और आप इससे बिल्कुल डिसएग्री कर सकते हैं। <clears throat> यहाँ मैं साथ के साथ बता दूं कि मैं कोई बाइंग या सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं देता हूं, मैं सिर्फ आपको स्टडी को फैसिलिटेट करने के लिए फैक्ट्स आपके सामने प्रेजेंट करता हूं। देखिए हमारा एक प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप है जो सिर्फ पैटर्न मेंबर्स के लिए है और बड़े ही नॉमिनल फीस पर हम इसमें एंट्री देते हैं। इसमें कई सारी सुविधाएं भी देते हैं हम। तो अगर आप इस ग्रुप में इंटरेस्टेड हों, व्हाट्सएप ग्रुप का नंबर स्क्रीन पर शो कर रहा है, इस नंबर पर हमें आप मैसेज करें, हम डेफिनेटली आपको रिवर्ट बैक करेंगे और इस ग्रुप में शामिल करेंगे। चलिए अब एक दूसरे स्टॉक की बात हम करते हैं और ये स्टॉक है UFOMOVIEZ। आमतौर पे आपने UFOMOVIEZ का प्रचार जरूर देखा होगा, अक्सर सिनेमा से पहले या सिनेमा के बाद या बीच में भी कभी कभार मैंने इसका प्रचार देखा है। UFO Moviez India is engaged into business of providing digital cinema service, ठीक है। तो डिजिटल सिनेमा देने में ये काम करती है, देने के फील्ड में। तो डिजिटल सिनेमा फील्ड में ये काम करती है। 52 वीक हाई इसका 125 का है, 52 वीक लो 68.4 है। करेंट प्राइस देखिए 102 रुपये का है, यानी कि अपने 52 वीक हाई से करीब करीब ये 22-23 परसेंट डिस्काउंट पे इस समय मिल रहा है। बुक वैल्यू 55.8 है और आरओसी काफ़ी ख़राब मिलेगा, minus thirty three point five, R O E इतना ही ख़राब है, minus thirty seven point three percent. Face value ten rupees का है, डेट 116 करोड़ का है, pledge percentage 26.2 percent, industry P 21.6 है। देखिए यहाँ पर चूँकि इसका कोई पी नहीं है और ये घाटे में चलने वाली कंपनी है, फ्री कैश फ्लो भी यहाँ पर minus thirty nine nine point eight crore के आसपास दिखाई देता है। हम सीधे रिजल्ट की ओर चलते हैं और इस रिजल्ट में देखते हैं कि क्या हुआ है। इस पूरे रिजल्ट में देखेंगे आप कि सितंबर 2020 में 11 करोड़ का सेल्स था। इसके बाद असेंडिंग ऑर्डर है बिल्कुल, देखिए 26, 32, 27, 26, 51। अब ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपैरिजन करें तो 26 करोड़ के मुकाबले दिसंबर 2021 में 51 करोड़ हो गया है। यहाँ करीब करीब 95 परसेंट का माइंड ब्लोइंग जंप है सेल्स में। और इसी तरह सितंबर 2021 के मुकाबले ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखिए माइनस नाइन्टी सेवन परसेंट से इम्प्रूव होकर माइनस सिक्स परसेंट पर आ गया है, जो अपने आप में बड़ा ही ज़बरदस्त फिगर है। और माइनस नेट प्रॉफिट जो है माइनस ट्वेंटी एट करोड़ से इम्प्रूव होकर माइनस थर्टीन करोड़ आ गया है। अकॉर्डिंगली ईपीएस भी माइनस नाइन पॉइंट नाइन फाइव से इम्प्रूव होकर माइनस थ्री पॉइंट फोर फाइव आ गया है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बड़ा ही ड्रास्टिक इम्प्रूवमेंट है। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो 26 करोड़ से बढ़कर 51 करोड़, अगेन 95 परसेंट का जोरदार जंप है सेल्स में। और operating profit margin minus sixty one percent से इम्प्रूव होकर सिक्स परसेंट हो गया है, ये भी मार्वेलस है। और net profit minus twenty eight crore से इम्प्रूव होकर माइनस थर्टीन करोड़ हो गया है। यहाँ अगेन बहुत ज़बरदस्त इम्प्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। और ईपीएस भी माइनस नाइन पॉइंट नाइन एट से इम्प्रूव होकर three point minus three point four five हो गया है। तो हर हालत में देखेंगे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर, ईयर ऑन ईयर बेसिस पर, दोनों में ही से, से, सेल्स में, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में और नेट प्रॉफिट ईपीएस सब में एक ज़बरदस्त इंप्रूवमेंट आपको दिखाई देगा। और यहाँ मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। मार्च 2019 से मार्च 2020 तक देखिए ईपीएस पॉजिटिव था और सिर्फ एक क्वार्टर में नेगेटिव था। मार्च 2020 तक देखिए सारा पॉजिटिव है, लेकिन इसके बाद देखिए ज़बरदस्त निगेटिव है, minus eleven, minus ten, minus nine, minus nine, minus nine point four, minus ten और ये माइनस थ्री पॉइंट फोर फाइव। तो इसीलिए ईपीएस में बड़ा ही ड्रास्टिक चेंज यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और सेल्स में भी आपने देखा कितना ज़बरदस्त यहाँ पर उछाल दिखाई दे रहा है। तो यहाँ आपको मैं इसके लाइव चार्ट पर लिए आया हूँ। इतना ज़बरदस्त रिजल्ट पोस्ट करने के बाद मुझे लगता है इसमें डेफिनेटली एक बढ़िया मूव आना चाहिए। काफ़ी दिनों से एक छोटे रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है। हाल में 90 के लेवल को भी इसने टच किया था, अभी 102 103 रुपये पर चल रहा है। <coughs> देखिए रिजल्ट तो बड़ा ही शानदार है, लेकिन ये भी हमें मानकर चलना चाहिए कि तकरीबन 90 रुपीज़ से उठता हुआ अभी हाल में 103 रुपये पर आया है। <clears throat> यहाँ करीब करीब 15 परसेंट का उछाल हाँ पिछले एक डेढ़ महीने में इसमें आ चुका है। रिजल्ट अभी भी पॉजिटिव नहीं हुआ है, हालांकि ड्रास्टिक इम्प्रूवमेंट है, तो इस स्टॉक पर अपनी नज़र ज़रूर बनाए रखें। अगर पोजीशन बनाना भी हो तो इस पर बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होकर पोजीशन ना बनाएं। अगर बनाना भी हो तो 103 पर सिर्फ 50% खरीदें और अगर ये कहीं नीचे जाए 90 रुपीज़ तक मिले तो डेफिनेटली इसमें 50% तक और भी पैसा लगाएं। स्टॉप लॉस यहाँ पर 80 रुपीज़ का स्ट्रिक्टली लें। यहाँ से जो टारगेट दिखाई देता है, अगर आपका एवरेज प्राइस कहीं 100 रुपीज़ के आसपास है तो यहाँ से टारगेट एक सौ बीस रुपये का होगा। ये वन मंथ टू थ्री मंथ का टारगेट मैं दे रहा हूँ। एक तीसरे स्टॉक की बात करना चाहूँगा। देखिए ये स्टॉक है UGARSUGAR वर्क्स लिमिटेड। आपको पता है आजकल चीनी के स्टॉक्स बहुत ज़बरदस्त चल रहे हैं। आ, आप किसी का भी नाम ले लीजिए, सारे के सारे स्टॉक्स जो कि बिल्कुल औंधे मुंह पड़े थे, उसी तरह जैसे सेल वगैरह को कोई पूछता नहीं था, लेकिन अचानक से देखिए सेल में कितना बड़ा ज़बरदस्त मोमेंटम आया। इसी तरह शुगर के स्टॉक्स भी काफ़ी चल रहे हैं, क्योंकि आजकल आप जानते हैं कि <clears throat> अल्कोहल से गाड़ियों को चलाने की बात हो रही है। अल्कोहल आएगा कहाँ से? तो डिस्टिलरीज़ जो हैं वो शुगर वर्क्स के साथ एक इंटीग्रेटेड प्लांट हमेशा होता है डिस्टिलरीज़ का, और मतलब एक बड़ा ही नेचुरल बाय प्रोडक्ट की तरह जो है अल्कोहल भी निकाला जा सकता है शुगर इंडस्ट्री में। तो यहाँ UGARSUGAR का भी देखिए, ये बुक वैल्यू 4.86 है, करंट प्राइस 34.5 है। तो सबसे पहले तो मैं आपको एक क्वेश्चन देना चाहूँगा कि बुक वैल्यू से लगभग सात गुना पे ये ट्रेड कर रहा है और स्टॉक पी यहाँ पर टेन रुपीज़ है, जबकि इंडस्ट्री पी 12.6 है। तो यहाँ से करीब करीब पच्चीस परसेंट के आसपास का उछाल तो सीधा सीधा दिखाई देता है अगर ये सिंपली इंडस्ट्री पी को भी टच कर ले। देखिए आर ओ सी तो काफ़ी बढ़िया है nine point six seven, R O E और भी बहुत बढ़िया है twenty three point eight percent. Debt तीन सौ बयालीस करोड़ का है, free cash flow minus seventy seven point eight crore का है, फेस वैल्यू वन रुपी का है। यहाँ हाई लो देखिए, हाई है चालीस रुपये का इसने बनाया था और लो फिफ्टीन रुपीज़ का बनाया था। तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखने की बात है कि बुक वैल्यू थोड़ा इसका, प्राइस टू बुक वैल्यू थोड़ा इसका ज़्यादा है, लेकिन आपको ये भी मानकर चलना चाहिए कि इसमें चूँकि अल्कोहल बनाने वाली कंपनी है, शुगर के साथ अल्कोहल भी बनाएगी और अल्कोहल जो है लगातार यूज़ होने वाली है ऑटो इंडस्ट्री में एज फ्यूल। डेफिनेटली इस स्टॉक में एक बड़ा बढ़िया मूव मैं देख, देखता हूँ। यहाँ आपको सीधा मैं इसके रिजल्ट पर लिए चलता हूँ। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखें तो दिसंबर 2020 में 235 करोड़ का सेल था, जो इस समय 299 करोड़ का हो गया है, 299 करोड़ का। यहाँ पर जो गेन बन, गेन आता हुआ मुझे दिखाई देता है लगभग 30% के आसपास।
सेल्स में जंप है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 19 परसेंट से इम्प्रूव होकर 22 परसेंट हो गया है। यहाँ भी अच्छा खासा इम्प्रूवमेंट है। और नेट प्रॉफिट देखिए 33 करोड़ से इम्प्रूव होकर 51 करोड़ हो गया है, 33 करोड़ से 51 करोड़। ईपीएस भी अकॉर्डिंगली 2.92 करोड़ से बढ़कर 4.55 करोड़ हो गया है। इस पूरे 12 क्वार्टर में आप देखेंगे सबसे ज़्यादा बेस्ट एवर सेल्स मार्च 2021 में 320 रुपये का 320 करोड़ का था और उसके बाद ये 299 करोड़ का सेल्स है। लेकिन आपको एक खास बात बताऊंगा मैं कि यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन सिर्फ 19 परसेंट था, ऑपरेटिंग प्रॉफिट सिर्फ 46 करोड़ था, जबकि इस बार स्लाइटली सेल्स कम भी है, लेकिन देखिए मार्जिन चूंकि 22 परसेंट का है, highest ever, one of the highest ever है, क्योंकि एक बार 24 परसेंट भी रहा है मार्च 2020 में, तो चूंकि यहाँ पर मार्जिन्स 22 परसेंट के आसपास हैं, तो इसीलिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखिए यहाँ पर 64 करोड़ है, जो कि पिछले पूरे 12 क्वार्टर में हाईएस्ट एवर है। तो सेल्स भी one of the highest ever, profit, operating profit margin भी one of the highest ever और ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी हाईएस्ट एवर। इसी तरह देखिए ईपीएस भी आज तक का हाईएस्ट एवर है और नेट प्रॉफिट भी यहाँ पर हाईएस्ट एवर है। तो ये इस बार का जो रिजल्ट है बहुत ही शानदार रहा है और इसलिए मुझे इस स्टॉक में एक बड़ा मोमेंटम आता हुआ दिखाई देता है। मैंने वीडियो नंबर 342 में आप लोगों को रिकमेंड किया था तीन स्टॉक, तीनों के बारे में जो मैंने कमेंट्री दी थी जरा सुनिएगा। These three stocks are ready to storm the market, ये वीडियो नंबर 342 का थंबनेल मैं आपको दिखा रहा हूं। इसमें सिलचर टेक्नोलॉजी मैंने बताया था, 260 के प्राइस पर आपको रिकमेंड किया था और 315 रुपए का पीक इसने टच किया। 20% का जोरदार अपसाइड था सिलचर टेक्नोलॉजी में। 342 में ही ये तिरुमलई केमिकल की भी मैंने बात की थी, ये भी लगभग 260 261 रुपए पर था और इसने आज 275 का पीक टच किया, 275 का। यहाँ जोरदार 7% की तेजी थी। देखिए वीडियो नंबर 338 में हिंदुस्तान मीडिया वेंचर्स एचएमवीएल की बात मैंने की थी दो दिन पहले, 73 के प्राइस पर आपको रिकमेंड किया था और 79.5 का पीक इसने आज टच किया। यहाँ पर जो आपको गेन मिला है माइंड ब्लोइंग 9% का इन जस्ट वन डे। सिर्फ एक दिन दो दिनों में मेरे स्टॉक्स ने किस कदर धूम मचाया है। देखिए वीडियो नंबर 342 में ही मैंने राजकुमार फोर्ज की भी बात की थी। इसमें आपको विद इन टू डेज लगभग 15% के आसपास का गेन मिल गया है। देखिए वीडियो नंबर 345 में मैंने एमएस फाइनेंस बताया था, यानी कि पिछले वीडियो में प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप पर पहले ही इसको अपडेट कर दिया था, तो 20% का गेन तो उसी दिन उन लोगों को मिल गया था, लेकिन उसके बाद नेक्स्ट डे मैंने आप लोगों को बताया तो इसमें भी आज 16% की जोरदार तेजी थी। देखिए पहले दिन ये 471 से पाँच सौ पैंसठ चला गया था और दूसरे दिन पाँच सौ पैंसठ से 640 चला गया था और यहाँ पर फर्दर 16 परसेंट के आसपास की तेजी आज मैंने क्लोज पे देखी थी। तो सिर्फ एक दिन में मास फाइनेंस ने आपको 16 परसेंट का गेन दिया है। आप इन वीडियोस को जरूर चेक करिएगा जो मैं आपको बताता हूँ। देखिए वीडियो नंबर 340 में मैंने एच टी मीडिया की बात की थी। देखिए एच टी मीडिया बत्तीस रुपये पे आपको बताया था, इसमें जोरदार तेजी थी लगभग तेरह परसेंट की। उनतीस जनवरी को मैंने आप लोगों को बताया था और देखिए सिर्फ तीन चार दिनों में आपको तेरह परसेंट का गेन इसने दे दिया है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशंस मिलते रहें। मिलता हूं आप लोगों से इसी तरह के एक जबरदस्त वीडियो में कल फिर से। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।